हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई किचेन, आज हमारी बिस्किट का केक बनाएंगे, वो भी एक ग्लास में, इसे बनाना बहुत ही आसान है, क्योंकि अभी लॉक डाउन चल रहा है, तो आप बहुत ही कम इंग्रीडियन्स के साथ, आप ये केक एजिली बना सकते हैं, तो हम यहाँ पे अपने ग्लास को ग्रीस कर लेंगे, ग्रीस करने के लिए थोड़ा सा ओईल लेंगे, और उसे एक ब्रश की मदद से बिल्कुल ऐसे ग्लास के अंदर फैला लेंगे, ऐसे फैलाने के बाद इसमें हम थोड़ा सा आठा डालेंगे, उस आठा को भी फैला लेंग को गैस पर चड़ा के इसमें नमक डाल देंगे यह नमक मैंने कई बार यूज किया हुआ है इसलिए इसका कलर थोड़ा डार्क है नमक नीचे फ्यालाने के बाद हमें एक स्टैंड रखेंगे और इसके ढखकन में से हम विसल और गैसकेट निकाल के इसे बंद कर देंगे दस मिनिट तक हमें इसे प्रिहीट करना है इसे ध्यान रखे हमें विसल बिलकुल नहीं लगाना है इस कुकर में चलिए अब हम बैटर बनाएंगे लिए हमने यह पर एक मिकसर जाड लिया है इसमें मैं 1-4 कप शुगर दालूंगे और 200 ग्राम का पकिट लिया है मैंने यह पर मारी बिस्किट का तो 200 ग्राम मारी विस्केट और 1 फूर्थ कप शुगर इन दोनों को हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे बिल्कुल फाइन पाउडर में ग्राइंड करना है यह देखें बिल्कुल फाइन पाउडर बना लिया मैंने अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफर कर लेंगे हम इसमें 2 टेबल स्पून ओइल डालेंगे तो टेबल स्पून ओइल डाला इसमें वन कप मिल्क यूज करेंगे हम हाफ कप मैं अभी डाल रही हूं अब बाद में डालूँगे जी देखें बिल्कुल अच्छे से ऐसे विस्कर की मदद से चला के हम इसे बिल्कुल अच्छे से mix कर लेंगे ये देखें, half cup मैं अभी डाल रहे हूं अब इसे बिल्कुल अच्छे से mix कर लेजे ध्यान रखें, बिल्कुल हमें lump free batter बनाना है इसलिए धीरे-धीरे ही दूद डाले एक साथ सारा दूद ना डाले ये देखें, हमारा बिल्कुल smooth batter ready हो गया है अब हम इसमें cardamom powder डालेंगे elachi powder जिसे बोलते हैं अगर आपके पास elachi powder नहीं है तो आप vanilla essence भी डाल सकते हैं अब फिर इसमें 140 स्पून baking soda और 340 स्पून baking powder डालूँगे मैं अब हम बहुत ही थोड़ा सा पानी डालके इन सब को mix कर लेंगे ते हम रख के बहुत ही थोड़ा सा पानी डालना है अब बिल्कुल ये अच्छे से mix कर लेंगे अब हमारा battery ready है अगर आप mold में बना रहे हैं तो आप इसको directly ऐसे mold में डाल दीजिए मैं glass में डालूँगी क्योंकि हम यहां पे glass में बना रहे हैं दो glass मैं यहां पे cooker में डालूँगी और दो glass में oven में भी आपको तयार करके दिखाऊंगे इसे लिए मैंने cooker वाले दोनों glass में डाला ध्यान रखे पूरा full नहीं करना है हमें glass को बस half glass ही batter डालना है हमें क्योंकि यह full के थोड़ा ओपर आएगा इसे लिए यह देखे मैंने 4 और ready कर लिए अब हम हमारा cooker खोलेंगे जो हमने preheat करने रखा था बहुत गरम है तो आप दिहान से खोलें इसे और नीचे as a base हमें एक plate रखेंगे उसी plate के ऊपर हमें glass रखना है तो कैफुली आप यह glass भी रख दीजें अभी जैसे आप देख सकते हैं मेरा glass cooker के उपर आ रहा है तो इसलिए मैं ने ढकन नहीं बंद कर पाऊंगे तो अगर आपका glass cooker के अंदर होता है तो आप बिना गैस्केट और विसल की ढकन लगा दीजे मेरा ढकन नहीं आया है इसलिए मैं बरतन लगाई हूं और आवन में रख देंगे कुकर में हम 45 मिनिट के लिए रखेंगे आवन में हम 30 मिनिट के लिए रखेंगे यह देखें आफ्टर 30 मिनिट हमारा अवन वाला केक रेडी हो गया है एक बर स्क्यूर से भी चेक कर लेंगे देखें हमारा स्क्यूर बिल्कुल क्लीन आया है इसका मतलब केक डन है इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और कुकर वाला भी एक बार चेक कर लेंगे अफर 45 मिनिट्स पैर केm बहुत गरम है तो अबब बहुत थ्यान से इसे खोलिए है इसे भी एक बार चेक कर लेंगे यह देखिए यह वाला भी हमारा स्क्यूर क्लीन आया है इसका मतलब यह भी डन है तो इसे भी हम निकाल लेंगे कुकर से और एक वायर रैक पर इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे ध्यान रखे हमें केक ठंडा होने के बाद ही निकालना है क्योंकि यह जो बिस्किट का केक होता है यह बहुत सॉफ्ट होता है तो आप गरम में इसे निकालने के बिल्कुल कोशिश मत कीजिएगा यह बहुत ही जल्दे तूट जाएगा तो अभी हमारा केक बिल्कुल थंडा हो गया है तो इसलिए अब हम इसे साइड में ऐसे चाकू लगाकर इसके साइड लूजन कर रहे हैं अब हम इसे डी मोल्ड कर लेंगे यह देखिए बहुत ही अच्छा बनाया है बिल्कुल ऐसे फूल गया है हमने हाफ गलास बैटर डाला यह हमारा कि ऐसे हम सारे मोल्ड कर लेंगे क्योंकि हमने डस्टिंग इतने अच्छे से की थी तो इसलिए देखिए हमारा कि कितनी आसानी से बहार आ गया अब हम कट कर लेंगे तो चलिए मैं आपको कट करके दिखाते हो कि अंदर से कैसा है यह देखिए कितना अच्छा स्पॉंज आया है इसमें बिल्कुल सॉफ्ट है और मॉइस्ट है तो चलिए अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं यह देखिए यह हमने प्लेटिंग कर ले और यह बहुत ही सॉफ्ट है जैसे आप देख सकते हैं इसका स्पॉंज बहुत ही अच्छा है यह केक आप एक बर जरूर ट्राइब कीजिए बहुत ही कम इंग्रीडियंट में बन जाता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है ना कोई अवन ना कोई मोल्ड कुछ भी जरूरत नहीं है आपको आप एक जरूर ट्राइब कीजिए thank you so much for watching